शहर के जरीपटका व गिट्टीखदान थाने के दो महिलाओं ने अपने प्रेमियों पर धोखा देने का आरोप लगाते हुए बलात्कार करने की शिकायत की है। खास बात यह है कि दोनों शिकायतकर्ता महिलाएं विवाहित है। जरीपटका में शिकायत करने वाली चौंतीस वर्षीय महिला अस्पताल में काम करती है। वह दो बच्चों की मां बताई जाती है। उसकी फेसबुक पर चार साल पहले जलगांव निवासी वाहन चालक देवेंद्र विकास पवार से मित्रता हुई थी। दोनों के बीच ऑनलाइन चैटिंग शुरू होकर 30 सितंबर 2017 से अनैतिक संबंध शुरू हो गए थे। विवाहित होकर भी महिला और आरोपी पवार ने विवाह करने की तैयारी दिखाई। दोनों के बीच लगातार शारीरिक संबंध होने से महिला गर्भवती हो गई, लेकिन महिला ने गर्भपात कर लिया था। पवार के शादी करने से इनकार करने पर महिला ने जरीपटका थाने में शिकायत दर्ज कराई। दूसरे मामले की फरियादी महाल निवासी महिला है। उसके आरोपी रोशन अशोक खोड़े से मित्रता थी। खोड़े ने महिला को नौकरी लगाने के लिए काफी प्रयास किया था। दोनों विवाहित होकर भी करीब आ गए। दो साल से दोनों के बीच अनैतिक संबंध बन गए। दो दिन पहले दोनों में विवाद हो गया। खोड़े ने महिला को मारपीट कर धमकी दी। महिला ने गिट्टी खदान थाने पहुंचकर बलात्कार की शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने आरोपी खोड़े पर मामला दर्ज कर गिरफ्तार किया है।